है कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विजय कुमार और आप देख रहा है कॉमिक्स उप्तारा चैनल को दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो इस सब्सक्राइब करें और साह्मेट कर kfeldia zoals करें जिससे मेरे चैनल में मैं 30 के बात से कवर करूंगा और लास्ट तक इस वीडियो में ही कवर कर लूँगा तो अगर आप आपने पहले पार्ट नहीं दिखा तो पहले पार्ट सबसे पहले जा करके देख लिए तब यह पुरी कहानी आपको समझ में आपाएगी तो पहले से निकलती अपने हडियों को और जैसे ही हडियों ने भुकाल का सरेट छोड़ा वैसे ही वो गिली मिटी के लोंदे की तरह जमीन पर बैठता चला गया अब अपने सैतान सैनिकों के साथ ठाका लगाता वहां से चलता बना हडी राज हाँ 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 अब भुकाल उसे जाता देखते रहने के सिवा कुछ ना कर सका ओफ अन्य लोगों की तरह हडी राज मेरे भी हडियों को चुराने में सफल हो गया लेकिन हडी राज हडियों की चोरी क्यों कर रहा है क्या करना चाहता है वो हडियों के बल पर कहीं इन हड़ियों का संबद भिशो पर आने वाले उस संकट से तो नहीं इसके बारे में प्रोहित सिर्माली जी ने बताया था अगर मैं सिर्माली जी की पिता महात्मा योगाचारे से जाकर मिली तो वो मुझे इस बारे में और से ही सब कुछ बता सकते हैं मुझे उनसे तुरंथी मिलना होगा लेकिन मैं खड़ा हो ही नहीं सकता पर फिर भी मुझे महत्मा योगाचारे की गुफा तक पहुँचना ही है इसलिए मुझे परहरा से अपने सरीर को सहरा देने वाले कुछ यत्र बढ़ाने होगे ताकि मैं उनकी सहता से खड़ा होकर अपने पंकों की सहता से उड़ सकूँ आज बड़े काम आ रहे हैं ये पंक इन पंकों को मेरे कंकार से कोई संबन नहीं इसलिए उनकी हडिया अभी भी सही सलामत है और मुझे पहली सी गति परदान कर रही है जल्द ही इस पवित गुफा तक तक तो मैं पहुँच गया लेकिन पुरीत परिवार का ना होने के कारण मैं गुफा में परवेश्ट नहीं कर सकता और अपने प्रण के कारण महत्मा योगाचारे बाहर नहीं आ सकते तुम सही सोच रहे हो महावली हमने वास्ता में गुफा से बाहर ना आने का परण लिया हुआ है परण्तु ये परण्ट हमने मनाता के भले के लिए लिया था लेकिन तुमारी दसा देखकर लग रहा है कि अब हमारे परण्ट का कोई अच्चतित नहीं रहा क्योंकि अगर हम बाहर ना आएं तो वो मानों और मनावता ही नहीं बचेगी जिसके भले के लिए हम तब कर रहे है गुफा से निकल कर वोकाल के सामने आखड़े हुए महत्मा योगाचारे चामा कीजिएगा महत्मन सरीर में अस्थिया नहीं है इसलिए आपका अस्थिवाद लेने के लिए आपके चल्गों में नहीं जूग सकता किर्पया करके मेरे कुछ प्रस्णों का उत्तर देकर मेरी संकाओं का निवारन क कीजिए वकाल ने अपने प्रस्ण बताए तो उसकी उत्तर में गंभीर स्वर में बोले महत्मा योगाचारे है हमारे पोते से दिब्य भवुद छीन लेने के पीछे हटी राज का उदेश से अत्यांत भयानक है महवली उस भवुद के बल पर वह ऐसा सहतान सेना का निर्मा बासार इंद्र के वज्र का सामना नहीं कर सकता इसलिए वो किसी ऐसे पुन्य मनृसी की अस्तियों की खोज में है जिसका अस्तर बनाकर वो इंद्र के वज्र को मात कर सके उससे ये नहीं पता कि वो पुने मनुसे कौन है इसके अस्तियों से वो इंद्र के वज्र को टकर देने वाला अस्तर बना सकता है इसलिए वो हर मनुसे की अस्तियों की चोरी कर रहा है जो उसके सामने पढ़ रहा है ऐसा करने के पीछे उसकी में मनसा भी है कि कभी तो उसकी कोज पूरी होगी और ये मुझे अत्यम दुख के साथ कहना पढ़ रहा है कि तुमारी अस्तिया चुराते हैं उसकी कोज पूरी हो गई है मेरी अस्तिया? हाँ महावली तुभी वो पुन्य मनुस्य हो जिसकी अस्तियों से अस्तर बना कर देवराज इंद्र के वज्र को चूर चूर किया जा सकता है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है महात्मन किसी मनुस्य की अस्तिया देवता इंद्र के वज्र का सामना कैसे कर सकती है तुम भूल रहो महवली कि देवता इंद्र का वज्र भी मनुस्य की अस्तियों का ही बना है महान रिशी दधीची को याद करो महवली रिशी दधीची नहीं अपनी अस्तियों का दान वज्र बनाने के लिए किया था बाकी मनुसी की अस्तियों की सहता से हड़ी राज स्वर्ख पर चिराई करने का रास्ता बनाएगा एक चंड रूको महवली अपनी बात बीच में रोकर महात्मा योगाचारे ध्यान मगन हो गए अचानक उनकी चिंता से भरा स्वर्ख भुकाल के कानों में पड़ा अनर्थ हो गया महवली हड़ी राज ने मनुसी की अस्तियों का रास्ता मनाकर देवलोग पर चराईश सुरू कर दी है उसके पीछे उसकी सैतानी सेना और उसके हाथ में है तुम्हारे हड़ीों का बना हुआ हातियार जिसे वो सिख्री सिद करके वज़र से भी घातक अबिद्वन सक अस्तर बना लेगा और उसे सिद करने के लिए वो पहले एक यग करेगा उसे रोकना होगा महवली अन्य था वो इतना अधिक सक्तिसाली हो जाएगा फिर उसे कोई नहीं रोक सकेगा मैं ऐसे नहीं होने दूगा महत्मन मैं उसे रोकने जा रहा हूँ रोक जाओ महवली बिना अस्तियों के इस सरीर के बल पर तुमसे नहीं रोक पाओगे तुम्हारे सरीर को अस्तियों क्यों सकता है परन्तु मेरे अस्तिया तो हड़ी राज के पास है ये मेरे सरीर में वापस कैसे आएंगी अपनी अस्तियों को तो तुम्हें स्वही प्राप्त करना होगा पर तो फिर भी तुम्हारे सरीर को अस्तिया मिलेगी ऐसा कैसे होगा महात्मन जवाब में एक मोहन मुसकान खेल गई महात्मा योगाचारे के अद्रूपर सेक्रो वर्सो पुराना इतिहास आज फिर दोहरा जाएगा मनौता की रक्षा के लिए आज फिर महर्सी दजिज्दी की तरह किया जाएगा अस्तितान वकाल कुछ समझ पता उससे पहले महात्मा योगाचारे की अस्तिया उनके सरीर को त्याग कर वकाल के सरीर में परवेश कर चुकी थी अचंबित वकाल अस्तिविहिन महात्मा के सरीर को देखता रहा ये आपने क्या क्या महात्मन वही जो मनेता की भलाई के लिए उत्तम है हमारी अस्तिया ने तुमारे सरीर को पूना खड़ा कर दिया है इसलिए यहां खड़े रहकर प्रस्ट करने में समय मत गवाओ अपने सरीर से केतिम सवाहरे को हटाओ और अपने उदेशे को पून करने के लिए बढ़ जाओ परन्तु एक बात ध्यान रखना मावली हमारे और तुमारे सरीर की संरस्टा भिन भिन है इसलिए हमारी अस्तिया तुमारे सरीर का साथ अधिक दे तक नहीं दे सकेगी तुम्हारी तुम्हें अतिसीगर अपनी हडिया प्राप्त करनी होगी जब तुम ऐसा करने वाले होगे तो हमारी अस्तिया स्वे तुमारे सरीर का साथ छोड़ दीगी अब जाओ जो आग्या महत्म भकाल ने पुर्वी सर्था के साथ उस अस्तिदान करता को परनाम किया और अपने पंको की सहता से दूर्थगति से उर्था चला गया उधर जहां हडी राज देवलग पर चढ़ाई करने से पहले भकाल की हडियों से बने अस्तिद को सीध करने में जुटा हुआ था प्रिम प्रिम महास्यतान नमो प्रित्वी की जगा मैंने ये यग अकास मार में करने का निश्चा इसलिए किया है ताकि इस वतवरन में महास्यतान की सक्तियों को इस अस्तर तक पहुंचने और उसे विद्वन्शक बनाने में ज़्यादा समय ना लगे उह नहीं ये कुण में अहोती देता हड़ी राज का हाथ अचानक ऐसे ठिटका जैसे एका एक लक्वा मार गया हो और ये हालत सिर्फ उसके हाथ की नहीं बलकि उसके सारे सरीर की भी थी क्योंकि जो हबा में बने हड़ी वाले रास्ते पर बेहत तेजी से आगे बढ़ता नजार आ रहा था भुकाल ये तो भुकाल ही ही तो है जो तीजी से इधर ही भड़ता आ रहा है पर तो वो समाने रूप से खड़ा होकर कैसे चल रहा है उसकी हडिया तो इस सस्तर के रूप में मेरे पास है भुकाल कैसे खड़ा हुआ मुझे इससे मतलब नहीं मुझे तो इससे मतलब है कि वो मेरे प रहा है काली किर्दों की उस भी सनवार ने हड्डियों के रास्ते के परखच्चे उड़ा दिये इसी के साथ भुकाल नीचे की तरफ ऐसे लहरा उठा जैसे पेर से टुटा नारियल लेकिन भुकाल और नारियल में एक बहुत बड़ा फर्क था नारियल के पंक नहीं होते हैं इसलिए भुकाल की तरफ उड़ नहीं सकता मुर्ख अडिराच कंकाल रास्ते को नस्ट करके तुने अपना ही नुकसान किया है भुकाल का इस पर कोई परवाण नहीं पढ़ने वला क्योंकि भुकाल अपने पंकों की सहता से उड़ सकता है हाँ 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 अपना नुकसान कर लो इतना मुर्ख नहीं हो मैं कंकाल रास्ते को नस्ट करके पहले ही मैं जानता था कि तुन कर मेरी तरफ बढ़ेगा लेकिन मैंने इसका परवन पहले से ही कर रखा है तो उड़कर मेरे पास पहुंचते की जगा सीधा यमलोग पहुंचेगा अत्यां जहरीले धुएं की ये बादल यहां के वतवर्ण में चारों तरफ फैले हुए है इन बादलों में जो भी घुषेगा च्छनबर में ही पानी पानी हो जाएगा वोकार ने तुरंती अपनी गती पर लगाम लगाई वोफ साइन समय पर मेरी निगाव उस गीत पर पड़ गई जो उस धुएं के बादल में परवेस करके पीगल गए वरना उन बादलों में घुषकर मेरा भी हाल उनी जैसा होता इसका सीधा सा आर्थ है कि वे जहरिले धुएं के बादल है उन्हें पार करने के लिए मुझे करनी होगी थोड़ी से तैयारी वोकार ने तुरंती खुद को परहरा की सायता से एक आवरन में कैद किया और मैं बेखटक इस जैरेले धुएं में परवेश कर सकता हूँ परहरा की किर्णों से बना ये आवरन इसके परभावों से मेरे सरीर की रख्चा करेगा ओ नहीं मेरा सोचना गलत निगला परहरा की किर्णों का आवरन भी पिगलने लगा है और तेजी से पिगलता जा रहा है कुछी चनों में ये मेरे सरीर से पिगल कर गिर जाएगा और फिर पिगलने की बारे मेरे सरीर की होगी और अब चुकी मैं ना आगे बढ़ने के स्थिति में हूँ ना पीछे हटने के स्थिति में इसलिए मैं अपने सरी को किसी भी तरह पिगलने से नहीं बचा सकता हूँ अपने सरी को पिगलने से बचा सकता हूँ मैं और उसके लिए मेरे पास बहुत ही कम समय है क्योंकि अपने उपाय को कार्यान में करने के लिए मुझे परहरा के आउरन को अपने सरी से हटाना होगा और मेरे ऐसा करते ही ये जहिला बादन मुझे पर अपना परभावाद डालने लग जाएगा इसलिए मुझे अपने सरी से परहरा का आउरन स्वाप्त करते ही बिना कोई च्छन गवाय पंकों को बहर तेजी से हिला का इतनी तेज हवा उत्पन करनी है जो इन धोये के बादलों को उड़ा कर यहां से धूर ले जाए अपने बड़े पंकों का ये परवक मैंने उन गरुड मानों से सिखा है पिछले दिनों जिनों ने अपने पंकों की सहता से बिकास नगर को भायनक संकटों में फसा दिया था अपने बिलच्छन पंकों की सहता से भोकागना सिर्फ उस भैंकर संकट को अपने से दूर भागाने में सफल हुआ था बरकि अपने दुस्मन के चेहरे पर चिंताओं के लखे खिचने में भी सफल हुआ था ओफ वो जरी ले धुयें के बादलों से बचकर इधर ही आ रहा है रोको उसे ओफ इस बार अपने सैतान सैनिकों के बल पर मेरा रास्ता रोक रहा है हड़ी राज परन्तु सायद उसे नई मालूम के अब भुकाल एक ऐसा तुफान बन चुका है जिसे सैतानियत का कोई भी परवत उसे नई रोक सकती अन्धदून उस सैतान सैनिकों पर जरूट तूट पड़ा था भुकाल लेकिन दिमाग अभी पूरी तरीके से उसके साथ थी साभी सैतान सैनिक पहले ही मरे हुए है इसलिए ने मालने का परियत्म करना अपनी सक्तियों का ब्रयात परियोग करना ही होगा इसलिए अच्छा यही होगा कि मैं ने मालने की जगा परहरा के बंदों से कैद करता जाऊ वैसे परहरा की बंदों में अधिक दे तक कैद तो नहीं रहेंगे पर तो मिझे इतना समय उससे मिल जाएगा कि मैं इंसे छुटकारा पाकर हड़ी राज तक जा पहुँचू ते लोग विजई बनने का अपना हद परयास बंद कर दे हड़ी राज क्योंकि मुझे तेरे मिलतु के देवता के पास पहुचाना है मिलतु हड़ी राज के पास आने से बहे खाती है वोकाल इसलिए मुझे नहीं अपने मिलतु देवता के पास पहुचना है मेरे इन काली किर्णों का सिकार बन कर आज भुकाल पर तेरी कोई भी काली पीली किनो का असन नहीं करने वाली भुकाल तेरे लहू से इस यकी अगनी को बजाकर अपने हड़ियों को तेरे सिकंजे से मुक्त करके तेरी हर सपने को चूर चूर कर देगा जिसका आरहम होगा तेरी इस सक्तितंत्र के तोटने से ओ, तो तु मेरे सक्तितंत्र को तोड़कर मेरे सपना तोड़ना चाहता है चल मैं तुझे ऐसा करने का एक उसर देता हूँ ये ले, मैंने तेरी हडियों से बने इस अत्यार को इस जलकुंड में डाल दिया है जल्दी कर वकार तेरे पास कुछी चनों का समय है क्योंकि इस जलकुंट से तेरी हडिया कुछी चनों में ऐसे बिले होकर रहे जाएगी कि तुम इन्हें फिर कभी नहीं पा सकेगा जीवन भर बिना हडियों के गूमेगा ओफ यह वह सही कह रहा है सचमच मेरे पास अपने हडियों को दुबारा प्राप्त करने का यही उसर है और इस उसर को गवाना मुर्खता होगी वकार जैसे ही उस जलकंट की तरफ चलांग लगाई वैसे है उसके सरीर में मौजूद महादमा योगाचारे की अस्तिया उसके सरीर से अलग होकर गिर गई लेकिन भुकार जो चलांग लगा चुका था वो सफल हो गई थी तेजी से अपने हडियों की तरफ बढ़ता चला गया ठीक यही वह चंद था जब उपर मजूद हडी राज के हलक से उबल पड़ा वसेतानिट अठासा हा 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 अपनी हडियों को दुवारा प्राप्त करने के लालाच में आखिर भुकार महिर जाल में फची गया उसे पता ही नहीं कि इस जलकुण में कुद कर वो अपनी हडियों तो प्राप्त कर लेगा लेकिन उस जीवन को प्राप्त नहीं कर पाएगा जो उसी जलकुण में भस्म होने वाला है क्योंकि मेरे आँखों से निकली ये चिंकारिया इस जलकुण को बना देगी भयानक अगनी कुण इधर जलकुण भीस्त अगने के कुण में बदल गया इधर महत्मा योगाचारे के पताप से अपने हडियों को धारन करता भुकाल चोका ये क्या इस जलकुण के जल में आग लग गई मुझे तुरहनती यहां से निकलना होगा अन्यता यही भस्म होकर रह जाओंगा मैं ओपर पहुँचने के लिए मुझे भीसन संगर्स करना पड़ रहा है निश्चाही अड़ी राज ने इस अगनी को अपने दूस सक्तियों से अविमंत्रित कर देखा है अत्यदिक संगर्स करके भुकाल उस अगनी कुण से बाहर तो निकला लेकिन तब तक उसका सारा सरीर खुद एक अगनी कुण बन चुका था उस आग से धूदू करके जल रहा था भुकाल का सरीर जल रहा था भुकाल उसके सरीर का कोना कोना जो बुझाने की कोशिश से और भी ज़्यादा बढ़क रही थी जल्दी भुकाल के सरीर का माज जलने की गंद बतवरन में भुलने लगी थी और भोकाल की चीखों से कापने लगा वतवरन का कलेजा और भोकाल के कंट से वो चीखों से तब तक उबलती रही जब तक अगनी ने उसके सरीर को भस्म करके उसे कंकाल में नहीं बदल दिया अगनी ने एक महवली के जीवन का अंध कर दिया और जैसे ही ऐसा हुआ वैसे हड़ी राज के हलक से गुजने लगा गुजने वाले ठाके ने सारा आकास हिला दिया जो कंकाल मेरे सामने पड़ा है अब उसे मुझे से छीनने का प्रेपन कोई नहीं कर सकता क्योंकि भुकाल नामक जिस महवाली का सरीर ऐसा कर सकता है वो राक बना पड़ा है अब इन कंकाल रुपी हड़ीों का स्वामी मेरे सिवा और कोई नहीं हो सकता इसलिए अब इन हड़ीों से बने हतियार के बलबन ना मुझे कोई तीनों लोग को जितने से रोक सकता है और ना तिरलोग सर्माट होने से सफलता के नसे में चूर हड़ी राज नहीं जानता था कि वहाँ सिर्फ वही कंकाल नहीं पड़ा था जिसके बलबल वो तिरलोग समराट बनने के सोच रहा था बल्कि वो कंकाल भी पड़ा था जो उसके हर सपने को चूर करने की सोच रहा था और वो कंकाल था महत्मा योगाचारे का और उस कंकाल के हाथ में परकट हो रही थी वह दुब्बे भबूत जो अरसर पहले भस्म हुए ये दाव को भी जीवित कर सकती थी तो फिर भला वो भबूत उस भुकाल को कैसे जीवित ना करती जो अभी कुछ चन पहले ही भस्म हुआ था नया जीवन पाकर एक जटके से उटखरा हुआ महवली इसी के साथ हड़ी राज के हलक से उबलता ठाक का दरदनाग चीखों में बदल गया भलाग आख जो जीवन सदा पाप का अंद करने में समर्पित होते हैं इस वर उन्हें इतनी अतानी से सिवकार नहीं करता वो उन्हें किसी ना किसी बहाने वापस भेज़ देता है तुझ जैसे पापी का अंद कर देने के लिए और अब तुझे समाप्त करने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी क्योंकि तेरी सेतानी सक्तियों को मैं पहले ही समाप्त कर चुका हूँ मेरे सक्तियों को मात करके तू ये मत समझ भुकाल ये तू मुझे समाप्त कर देगा हा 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 मुझे समाप्त करना असंबर है क्योंकि मेरे प्राण मेरे हर्दय में है और मेरे हर्दय मेरे सरीर में है ही नही वो तो उस सेताणी सेना के किसी एक सैनिको के सीने में धुरक रही है जो तुझे टुखिरों में बदलने तेरी तरफ बढ़ रही है मुझे छोड़कर अपने परानों की चिंता कर, क्योंकि जैसे ही मुझे मेरा कंकाल मिलेगा वैसे ही मेरे सभी सकतिया भापस आ जाएगी कुछ और सुचना होगा अतिसिग्र क्योंकि मुन से जादा जड़ तक बचे रहना असंभव है लेकिन इसे बचने के लिए क्या किया जाए दिमाग के घोड़ों को पूरी गती से दोड़ाने लगा दोड़ाने के बाद भुकाल को दिखाई दी वो अंधेरे के रोसनी की कीरन इन सैतान सैनिकों को पर परहादा का कोई लाब नहीं लाब तो तब होगा जब मैं हडी राज पर वार करूँगा लगता है तुम मेरे हाथों से मनना चाहता है तब ही मुझ पर वार कर रहा है चल तेरी ये इच्छा मैं प्लूरी किये देता हूँ भुकाल पर तूट वो भुकाल पर तूट पड़ा और इसे के साथ भुकाल के अधरोपन मुस्कान खेल गई बहुत खुब और तेज और तेजी से परहार कर यहीं तो मैं चाहता हूँ क्योंकि जितने तेजी से तुबार करेगा उतनी तेजी से तेरी सांस पूलेगी और जितनी तेजी से तेर वो हर्दय धड़के का जो तेरे सरीर में नहीं किसी सैतान सैनिकों के सरीर में है बिल्ली के तरह तीखे कर लिये थे वोकाल ने अपने कान उस आवाज को सुनने के लिए जिसकी उसे वहाँ से गुजने की आसा थी अब भुकाल की वहासा उस समय पुरी हुई जब उसके कानों में गुजा वो धक धक की हलकी सी आवाज हर्दय के धड़कने की ये आवाज सैतान सैनिक की बिल्ला मौजूद उस सैनिक के सीने से आ रही है इसलिए उसी सैनिक का सीना है मेरी तलवार का निसाना चुक था भुकाल की तलवार ने उससैनिक के सीने के साथ साथ उसके धड़कते हड़ी राज के हदे को भी चीट डाला इस एक साथ चिखता हुआ हड़ी राज कटे हुए बिल्च की भाते नीचे आगिरा उस देड़ तरपा और फिर सांथ हो गया सदा के लिए समाप्त हो चुका था तीनों लोगों को जीत लेने का सपना देखने वला वो सैतान और उसके साथ ही उसकी सैतानी सेना उसकी माया भी समाप्त हो चिकी थी फिर बाद में तुमने तीनों लोगों को एक दूसर राक्षस के आतंग से बचा लिया तुम धन्य हो मावली धन्य तो धन्य मैं नहीं आप है महत्मन अगर आप अपने दिव्य भवु से मुझे पुने जीवन परदान ना करते तो मैं तो समाप्त हो ही गया था किर्पया आप अपना कंकाल ग्रहन कीजिए अपने पौत्र को दिव्य भवु दे कर अग्या दीजे ताकि मैं आपके परिवार के सदस्य के हाथो ही आपके पुत्र पुरुईत रिमाली जी को जीवित करवा सको और उन लोगों को दुबारा अस्तिया दे सको जिनके अस्तियों को हटी राज में चुराया था जल्दी बालक हरी मोन के साथ दिवे भवुद को लेकर राजधानी की तरफ उर चला था महवाली भुकाल इसी के साथ ये कोमिक्स यहीं पर समापत होती है मिलते हैं एक नई कोमिक्स के साथ तब तक के लिए बिदा मुझ झाल झाल प्रफ चला झालो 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 है जुद के लिए तब बाल राजम के जड़ता है झालो है